Hello friends, welcome back on the YouTube platform. This is Satish and you are watching my YouTube channel Angreji Academy. Dear students, today we are going to discuss here invitation, which is very important for your exam. जो बोर्ड एग्जाम है उसके अंदर हमारा जो इनविटेशन है, मैंने आपको जैसे कि बताया था कि आपका जो सेक्शन बी है उसके अंदर आपसे जो तीन चीज़ें हैं एक पार्ट के अंदर जो आपके फोर मार्क्स की पूछी जाएंगी, वो सबसे पहले आपका आता है Advertisement आता है, उसके बाद में आपका क्या आता है इनविटेशन आता है, उसके बाद में आपका क्या आता है नोटिस आता है। तो ये जो तीन चीज़ें हैं वो आपके एक सेक्शन के अंदर दे रखी हैं जो आपसे फोर मार्क्स की पूछी जाएंगी। समझ आए आपको? तो हमने हमारा जो प्रीवियस सेशन हुआ था उसमें हमने Advertisement देखे थे कि Advertisement आपसे कैसे पूछना है और आपको कैसे उसमें आपका जो क्वेश्चंस मैंने आपको फॉर्मेट बताया था कि किस किस तरह से आपको वहां पे करना है। उसके बाद में आज हम देखेंगे इनविटेशन। तो देखिए इनविटेशन की एक जो विशेषता जो है, खास बात है, वो जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है, एक्चुअल में पहले इनविटेशन क्या किया करता था, वहां पे आपको इनवाइट करने के लिए पूरा का पूरा फॉर्मेट इनविटेशन जो कार्ड जो जिस तरह से हम लोग देखते हैं वैसा आपको बनाना पड़ता था। यानी कि इनविटेशन कार्ड का मतलब क्या हो गया, इधर से कौन आपको इनवाइट करना है, किसकी वहां पे शादी है, ठीक है, वहां पे मिसेज एंड मिस्टर वहां पे हम लिखते थे, ठीक है, और वहाँ सारे सारे आपको इनवाइट करते थे कहाँ पे उसकी शादी हो रही है। फिर इधर से यहाँ पे हम क्या करते थे, जिस तरह से लिखते हैं ना कि भाई विद बेस्ट कॉम्प्लीमेंट दर्शना अभिलाषी, जिस तरह से आप लोगों ने हिंदी वाला जो कार्ड देखा होगा, इधर दर्शना अभिलाषी आता है, इधर उत्तराखंड से आता है, इस तरह से अलग अलग जो चीज़ें होती हैं ये जो इस साइड में, तो ये सारा का सारा वो वाला इंग्लिश का ही फॉर्मेट होता था। बट आपका जो एग्जाम के अंदर पूछने का जो तरीका है वो देखो दूसरा तरीका है। उसमें तरीका ये है कि आप लोगों ने इनविटेशन को रिसीव किया है, आपने आपको <clears throat> जो इनविटेशन है वो आपने रिसीव्ड किया, आपको इनवाइट किया है किसी ने। अब आपको क्या करना है, उनको thank you बोलना है, यानी कि उस इनविटेशन के जरिए आपको thank you बोलना है। तो वो thank you का जो आपको कार्ड है, यानी कि आपको रिप्लाई देना, देखो थोड़ा सा समझना है, बहुत ईजी है, आसान है, आप आराम से कर सकते हो। आपको क्या देना है, R E P L Y, ये रिप्लाई देना है। रिप्लाई हम दो तरीके से देंगे, या तो आपका जो कार्ड आपको मिला और आपने thanks बोला, किसके लिए, इनविटेशन के लिए, ठीक है, इतना ही काम करना है। तो accepting, A double C E P T I N G, accepting करते हुए आपको क्या कहेगा कि एक्सेप्टिंग करते हुए आपको इनविटेशन का रिप्लाई देना है, या फिर आपको इनविटेशन मिला और आप क्या करोगे, यानी कि आप कहीं ना कहीं बिजी हो, या तो आपके एग्ज़ाम है, या फिर आप जॉब कर रहे हो, या फिर आप बाहर रह रहे हो, या फिर कोई ना कोई आप ऐसा जो अर्जेंट वर्क उसमें इंडिकेट करोगे, तो यानी कि थैंक यू तो बोलना ही बोलना है, क्योंकि आपको उसने दिया है उसके लिए थैंक यू तो बोलोगे। साथ में ही मान लीजिए वो शादी हो रही है, उसके ऊपर आपको कंग्रेचुलेसन भी बोलना है, बधाइयाँ देना है आपको कि तुम्हारे बर्थडे जे नाल या फिर जो शादी है उस पर बेटे को या फिर बेटी को लख लख बधाइयाँ। तो ये सारी सारी चीज़ें इसके अंदर आपको क्या करना है, मेंशन करना है, इंडिकेट करना है। तो वो बधाई देने के साथ साथ में आपको डिक्लाइन करना। देखो D E C L I N E, decline का मतलब होता है कि आपको मना करना कि भाई मैं आ नहीं सकता, मैं अटेंड नहीं कर सकता। तो देखो दो चीजें इसके अंदर, दो चीज निकल के आती हैं, एक तो एक्सेप्टिंग वाला हो गया, दूसरा आपका क्या हो गया, डिक्लाइनिंग वाला हो गया। तो आपसे सिर्फ दो ही चीज पूछेगा कि आपको रिप्लाई देनी है एक्सेप्टिंग करते हुए, दूसरा डिक्लाइन करते हुए। डिक्लाइन करोगे तो उसमें रीजन लिखोगे कि इस वजह से मैं I am not able to attend your marriage party, I am not able to attend your birthday party, जो कुछ भी है जो हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वो हम रिप्लाई देंगे। तो समझ आया आपको इनविटेशन पूछने का तरीका, रिप्लाई देना है सिर्फ वो देना है एक्सेप्टिंग में, दूसरा आपको डिक्लाइनिंग में। अब मैं आपको एक सीधा सा फॉर्मेट बताऊंगा, बहुत ही आसान शब्दों में बताऊंगा। अगर आपके एग्जाम में इनविटेशन आता है, यहाँ पे अथवा में आएगा, देखना और जिसको अपन बोलेंगे ना, और का मतलब होता है अथवा, और वो आएगा Advertisement या इनविटेशन दोनों में, दो कोई भी दोनों जो आपको अच्छा लगे वो कर सकते हो, या फिर इनमें ये नहीं आए सीधा एक नोटिस आ जाए तो आपको क्या कर सकते हो, आप उसमें नोटिस जो है वो कर सकते हो। नोटिस वाला फॉर्मेट में आपको अच्छे से समझा दूंगा। तो ये आपका डिक्लाइनिंग और एक्सेप्टिंग का है। अब हम क्वेश्चन लिखते हैं और क्वेश्चन के बाद में समझते हैं इसको। देखिए आपके सामने ये जो क्वेश्चन दे रखा है वो ये है कि you have received an invitation from, आपको जो मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ, छोटी-छोटी दो या दो जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा उसका ध्यान रखना। देखिए एक तो मिसिज एंड मिस्टर, ये जो है ये वर्ड एक्चुअल में क्या होता है कि जो इनविटेशन होता है उसमें ये शब्द श्रीमती एवं श्री ये शब्द हम लिखते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो जोड़े होते हैं उनको हम यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। तो Mrs and mister Mohit Verma, यानी कि उसमें मोहित वर्मा और उसकी जो वाइफ है उसका दोनों का नाम है। उसके बाद में ये जो यू है वो कोई भी हो सकता है। देखिए इसके अंदर यू है, यू का मतलब एक अकेला नाम भी हो सकता है और दोनों भी हो सकते हैं। यहाँ मैंने जो लिखा है वो दोनों का लिखा है, यहाँ पे मिसिज एंड मिस्टर लिखा है, क्योंकि वो अगर मान लीजिए आपको इनवाइट कर रहा है तो वो क्या करेगा, पूरा का पूरा कपल को इनवाइट करेगा, पूरे जोड़े को इनवाइट करेगा। तो आप ये जो मैंने लाइन लिखी है वो जरूरी नहीं है कि मैंने जो लिखा है वही लिखो, वो जो लाइन है वो कोई भी आप लिख सकते हो, यहाँ पे अकेला नाम भी लिख सकते हो, मान लीजिए आप अपना नाम भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखना, मान लीजिए आपने यहाँ सिंगुलर का नाम लिखा है, सिंगुलर लिखा है कोई भी नाउन, तो यहाँ पे thanks आ जाएगा, वो ध्यान रखना। और यहाँ प्लूरल हो गया तो वो thank आएगा, इस चीज का ध्यान रखना। क्लियर है? अब देखो, you have received an invitation from Mrs and Mr Mohit Verma to attend their son's marriage. Their देखो मैंने लिखा ना there, there का मतलब उन प्लूरल की बात आती है, तो their sons marriage party, और इतनी तारीख को उनकी बेटे की जो मैरिज पार्टी है उसमें अटेंड होने के लिए उन्होंने आपको इनवाइट किया था, तो आपने वो इनविटेशन रिसीव्ड किया है। ओके, इसमें क्या होता है कि पूरा का पूरा ऑलमोस्ट जो क्वेश्चन है होता है उसी के अंदर उसका आंसर मिल जाता है आपको। Write a formal reply accepting and the invitation. अब आपको एक्सेप्टिंग करते हुए, डिक्लाइनिंग का नहीं करना है, एक्सेप्टिंग का करना है आपको, और एक्सेप्टिंग करते हुए आपको इनविटेशन का रिप्लाई देना है। अब देखिए डियर, यहाँ पे सबसे आप ध्यान रखोगे इस फॉर्मेट को पूरे को बंद करोगे, जो भी हमारा जो फॉर्मल रिप्लाई है या इनफॉर्मल जो भी हो, रिप्लाई कैसा भी हो, इस तरह से आपको बंद करके रखना है। ये आपको एक्सेप्टिंग वाला है। दूसरा, यहाँ मैंने अभी आपको बोला है यहाँ पे कोई भी नाम हो सकता है, अगर प्रॉपर यहाँ कोई नाम दे तो वही होगा। यहाँ मान लीजिए ये दे दे कि मिसिज एंड मिस्टर रामलाल यहाँ पे have received an invitation from, तब तो आपको एज it is वही नाम लिखना है, बट यहाँ पे यू का मतलब कोई भी हो सकता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो Mrs and mister Ramlal Verma thank, आपको धन्यवाद देना है किसका, यहाँ पे Mrs and mister Mohit Verma for their kind invitation to their son's marriage party. ये सबके अंदर सेम टू सेम वही लिखना है। यहाँ पार्टी का मतलब डॉटर्स मैरिज पार्टी हो सकता है, यहाँ पे सन्स बर्थडे पार्टी हो सकता है, यहाँ पे रिटायरमेंट पार्टी हो सकता है। इनविटेशन का मतलब कोई भी फंक्शन होता है, सन्स बर्थडे जिसको हम बोलते हैं दसोठन जिसको अपन बोलते हैं ना, यहाँ पे स्वामी जिसको अपन बोलेंगे, वो कोई भी फंक्शन का नाम अगर यहाँ पे मेंशन है तो वो लिख दोगे, और मेंशन नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप अपनी तरफ से कोई भी फंक्शन है वो आप बना के यहाँ पे लिख सकते हो। समझ आया मेरी बात आपको? उसके बाद में यहाँ पे डेट हो गई, यहाँ पे जो वेन्यू हो गया, यानी वेन्यू का मतलब होता है स्थान होता है, यानी कि एट देयर रेजिडेंस हो गया, या फिर एट ब्रिज विहार, या फिर एट शिव कॉलोनी, या फिर जैसे कि मान लीजिए न्यू कॉलोनी जगतपुरा जयपुर, कुछ भी आपका एड्रेस जो है वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो कि वहाँ अपने जो रेजिडेंस के ऊपर वो उसका एड्रेस है और आपको क्या करना है, वहाँ पे उनका इन्वाइटेशन मिला है तो उसका आपको thank बोलना है। तो ये वाली चीज़ आपको फिक्स करके रखनी है। उसके बाद में अब यहाँ पे क्या आता है, दे, तो दे कौन है यहाँ पे, मिसिज एंड मिस्टर रामलाल, ये हैं दे। यहाँ पे they have great pleasure in accepting the invitation, ये लाइन जो है वो आप लोग लिखोगे, सिर्फ और सिर्फ किस में लिखोगे, एक्सेप्टिंग में लिखोगे। यहाँ पे एक्सेप्टिंग जैसे ही आता है, डिक्लाइन वाला है उसमें ये वाली लाइन है आपको नहीं लिखनी है।
उसके बाद में ये जो सेम टू सेम है यहाँ पे लिख दिया, तो ये आपका फॉर्मेट क्या हुआ, एक्सेप्टिंग का हुआ, और ये फॉर्मेट आपको लिख के आना है और आपको क्या मिल जाएंगे, 4 मार्क्स मिल जाएंगे इसके अंदर। तो ये आपका क्या हो गया, इनविटेशन हो गया। कौन सा इनविटेशन हो गया, एक्सेप्टिंग वाला हो गया, ये ध्यान रखना। अब हम इसी को देखो, इसमें ज्यादा चेंजेस नहीं करना है। बाय the way आपको क्या मिले, डिक्लाइनिंग वाला मिले, आपको क्या मिले भाई, डिक्लाइनिंग वाला, आपको डिक्लाइन करना है। तो देखो क्वेश्चन इसी को हम थोड़ा चेंजेस करते हैं और फिर इसी में से आपको आंसर बताते हैं। देखिए डियर, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है, वही सेम क्वेश्चन मैंने आपके सामने यहाँ लिखा है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे चेंजेस लेके आ गया डिक्लाइनिंग का। कौन सा आ गया, डिक्लाइनिंग का आ गया। देखो डिक्लाइनिंग और एक्सेप्टिंग, सिर्फ आपको दो ही चीजें आपसे पूछेंगे। एक्सेप्टिंग में मैंने आपको बताया है यहां तक आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ thanks देना है। और यहाँ पे जैसे कि have great pleasure to accepting the invitation, वो वाला हो गया, ठीक है। इसके बाद में यहाँ जो डिक्लाइनिंग वाला जो इन्वाइटेशन है उसमें आपका क्वेश्चन आता है, वो क्या क्वेश्चन आता है कि write a formal reply declining the invitation. कई बार क्या होता है कि जो जैसे ही डिक्लाइनिंग का उसमें जो रीजन होता है, मना करने का जो कारण होता है, उसमें आप क्या कर सकते हो भाई, उसमें या तो रीजन जो है वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा, रीजन नहीं भी मिले तो आपको अपनी तरफ से कोई न कोई एक, अ, रीजन जो भी है वो आप अपना प्रिपेयर करके रखो, वो उसमें आप लोगों को लिखना है। देखो कैसे, मिसेज एंड मिस्टर रामलाल, वही सेम क्वेश्चन लिया। देखो मैंने आपको बताया कि, अ, जो एक्सेप्टिंग आए तो कैसे करना है, डिक्लाइनिंग आए तो कैसे करना है। तो यहां तक तो आपको बताया था, सेम टू सेम वही लाइनें लिखनी है। Mrs and mister Ramlal Verma thank Mrs and mister Mohit Verma for their kind invitation to their son's marriage party, यहाँ इतनी तारीख को, और यहाँ पे जो है एट, यहाँ एड्रेस, यहाँ एड्रेस मैंने हटा दिया, एड्रेस कोई भी हो, जैसे कि मान लो सत्रह B scheme Shiv colony Jaipur, Shiv colony, अ, जोधपुर, यहाँ जो भी है वो एड्रेस आप लोग डाल सकते हो कोई भी एनीवे, और नहीं डालो तो भी कोई दिक्कत नहीं, यहाँ फुल स्टॉप लगा दिया और यहाँ आपका क्या हो गया, ये वाला हो गया इतनी तारीख को, ठीक है। बट यहाँ ये जो तीन जो लाइनें हैं, तीन चार लाइन, ये आपको अच्छे से याद करके रखनी है। कौन सा, बट रिग्रेट, लेकिन खेद है, आप डिक्लाइन कर रहे हो ना, इसलिए आपको खेद है, आप दुख प्रकट कर रहे हो कि भाई मैं आ नहीं सकता, बट रिग्रेट, ये लाइन आप अपने उसमें लिखोगे ही लिखोगे। But regret for being unable to attend due to, to attend the function, to attend due to an important and unavoidable meeting on the same day, to attend the function या the marriage party, यहाँ to attend the marriage party, M A W R I A G E, marriage party, ये थोड़ा आप लोग लिख देना, यानी कि यहाँ पे फंक्शन का नाम, भाई शादी है तो शादी वाला, या फिर बर्थडे पार्टी तो बर्थडे पार्टी वाला, डॉटर्स मैरिज है डॉटर्स मैरिज, कुछ भी है, आप लोग यहाँ पे फंक्शन का नाम मैरिज पार्टी जो वो लिख देना यहाँ पे। ये लिखने के बाद में बट रिग्रेट किसमें लिखना है, डिक्लाइनिंग वाले में। But regret for being unable, unable का मतलब अयोग्य, to attend the function due to, due to का मतलब के कारण, ड्यू टू का मतलब क्या होता है, के कारण, due to an important and unavoidable meeting, unavoidable का मतलब ऐसी मीटिंग जिसको हम टाल नहीं सकते, किस दिन, ऑन द सेम डे। कई बार क्या होता है, मदर हॉस्पिटलाइज भी हो सकता है भाई, due to mother hospitalise, due to exam, board exam, मान लीजिए आप ही को इनवाइट किया है, ओके, और आप वहां पे जा नहीं सकते बिकॉज सेम डे आपकी क्या है, बोर्ड एग्जाम है और आप जा नहीं सकते, तो क्या करोगे, but regret for being unable to attend the function due to board exam, ये आप लोग उसमें मेंशन कर सकते हो। रीजन आपको मेंशन करना है उसमें, मदर हॉस्पिटलाइज मान लीजिए, ग्रैंड मदर हॉस्पिटलाइज मान लीजिए, कोई भी आप ऐसा रीजन दे दो। बाकी मेरे हिसाब से तो ये वाला रीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, an important and unavoidable meeting on the same day, उसी दिन ऐसी मीटिंग है या फिर ऐसा अर्जेंट काम है जिसको हम अनअवॉइडेबल, जिसको हम टाल नहीं सकते, तो ये वाली चीजें है वो आपको मेंशन वहां उसमें करनी ही करनी है। उसके बाद में क्या आता है, दे विशेज, विश करना, भाई विश तो करना ही पड़ेगा हमें, वहां पे हमारी शुभकामनाएं तो देनी पड़ेंगी। तो दे विशेज, दे कौन है यहाँ पे, दे ये दोनों है, दे कौन है यहाँ पे, ये दोनों है। अगर मान लीजिए ये नहीं हो तो कोई नाम हो तो या ही है या फिर सी है, ये नाम इसमें आ जाएगा, तो ही विशेज या सी विशेज या फिर यहाँ दोनों है, तो they wish every success to the function, function में जो भी मेरी है वो शुभकामनाएं आपके साथ में है। तो ये आपका क्या है, डिक्लाइनिंग का है, रिप्लाई देना है आपको, और वो पहले वाला जो आपको मैंने आपको बताया था वो एक्सेप्टिंग वाला। इस तरह से आपका जो 4 मार्क्स का इन्विटेशन है बहुत ही ईजी वे में आपको मैंने समझाया है और आई होप कि आपको समझ भी आया होगा। सिर्फ आपको इस तरह से ये फॉर्मल रिप्लाई आपको देना है और बहुत ही ईजी वे में आप 4 मार्क्स को रिसीव कर सकते हो, 4 मार्क्स को गेट कर सकते हो, गेन कर सकते हो। और जितने भी आपके जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आप देखते रहना, हमारे चैनल के साथ में बने रहना। आपको अच्छा लगे तो आपको लाइक करना है, शेयर करना है। Thanks for watching this video.